हाँ तो दोस्तों मैंने आपको बोल दिया था कि ड्रम से बहिते पानी में मल्टिप्लायर को कैसा यूज करना है तो आप देख सकते हो अच्具 तरह से यह पानी आ रहा है अब यह मैंने मोलकर चालू किये है यह पानी आ रहा है अभी ये पानी के साथ जो मल्टिप्लायर में डाल चुका हूँ जो उसकी वाल चालू कर चुका हूँ ये देखिए आप खुद देख सकते हो कि इतना डाइलूट जल्दी से जल्द कैसा हो रहा है तो पूरा टोटल आपका पानी जितना भी है वो काला का काला हो जा है जो आपको आरसानी से मिट्टी के लिए एकर को एक किलो बहुत हो गया इसको बहुत काफी हो गया है तो यह पानी तो बहते पानी के साथ स्टार्ट हो गई मेरी मोटर तो यह बहते पानी के साथ यह देखिएगा यह मल्टिप्लायर कैसा जा रहा है खेत में आपको प्रै यहां से फ्लो होके स्टाड कर दिया तो इस पानी के दो एकर के लिए जा रहा है तो यहां पर मैंने इसको ब्लॉक करके रखा है तो पानी मैं वहां पर पीछे साइड में लेके जा रहा हूं उसको आगे साइड में लेके जा रहा हूं तो यह पानी जैसे भैते पानी के साथ जाएगा multiplier तो इसी तरह से जाएगा अब ये करने के बाद हर एक कालवे में पूरा का पूरा multiplier आसान इसे जाएगा ये वाला अब इसके बाद इस कालवे में आ जाएगा इसके बाद इस कालवे में आ जाएगा टोटल ऐसा करके पूरी दो एकर खेत में मेरे खेत को 60 कालवे है 60 मुक्रया है 60 मुक्रय के अंदर ये पूरा का पूरा मल्टिप्लायर एक बैलर एक एकर के लिए मतलब दो एकर खेत है मेरा दो ड्रम आदा आदा किलो मल्टिप्लायर हद से जादा हो गया तो आप ये किन दे कर पाओगे मेरा गन्ना इतना पतला हो चुका था फिर भी मल्टिप्लायर की दुआ है या मेरी स्टडी की दुआ है इतना अच्छा आया गन्ना कि आप देख सकते हो खोदी इतना हरा भरा जंगल बन गया है ये इतना हरा भरा आया और इसके फुटो की संक्या भी आप देख सकते हो, यह गन्ना जल से जल कैसा फुट रहा है, आप गवर से देखिएगा, यह गन्ना है, एक लेम दिखा रहा हूँ आपको, मेरे खेट की, तो ऐसा गन्ना आ रहा है, और यह पूरा दो एकर का गन्ना देखवा आप, और जो यह गन्ने में, रैट हैंड साइड में, जो कार्नर पे,